हे आमी, हैप्पी न्यू ईयर। वैसे इस स्टोरी में जो इंडियन लड़की है ना, उसके लिए जेलेसी फील मत करना प्लीज, ओके? क्योंकि अपने आप को इमेजिन करना उस लड़की के रूप में, ठीक है? ओके, नो जेलेसी। तो मैं बता रही थी स्टोरी इमोशनल होगी थोड़ी, फिर कॉमेडी होगी, रोमांस होगा, उसके बाद तो हैप्पी एंडिंग हो ही जाएगी। बाकी हमारे bts के जो मेंबर हैं, यू नो ऑल मेंबर है, बाकी मेरा बायस जो है वो जंगकुक है, इसलिए मैं जंगकुक पर पहले स्टोरी तैयार कर रही हूँ ना, मतलब बनाई है। तो यू नो उन्हें ख्वाब में भी पाना बहुत मुश्किल है, और रियल में तो यार हमें मतलब उनके कॉन्सर्ट में जाना या उनकी एक झलक देखना ही बहुत ज़्यादा हो जाएगा। मैं तो आई होप यही प्रार्थना करती हूँ भगवान से कि हो कि इंडियन लड़की से ही शादी हो, बाकी तो उनकी खुद की चॉइस है। ओके आमी, स्टोरी शुरू करते हैं। अमेरिका के एक होटल के कमरे में bts के सभी मेंबर बैठे हुए हैं, क्योंकि वो अमेरिकन म्यूजिक अवार्ड के लिए आए हुए थे और उन्होंने अवार्ड जीत भी लिया है। आरएम कहता है, अरे जंगकुक कहाँ है? तो इस पर वी कहता है, गया होगा अपने दोस्तों से मिलने के लिए, क्योंकि डेब्यू से पहले जंगकुक यहाँ डांस क्लासेस लेता था एलए में, इसलिए यहाँ उसके बहुत सारे दोस्त हैं। तभी आरएम कहता है, हाँ। तभी जेहोप कहता है, तो ठीक है ना, हम सेलिब्रेट कर लेते हैं, कोरिया में जाने के बाद जंगकुक के साथ पार्टी कर लेंगे। तो सभी वहाँ सेलिब्रेट करने लगते हैं। दूसरी तरफ जंगकुक एक रेस्टोरेंट में जाता है, जिसके काउंटर पर एक सिक्सटी ईयर ओल्ड मैन बैठा हुआ है, जो कि हर आते जाते हुए कस्टमर को देख रहा है। तो उसे देखकर जंगकुक कहता है, हेलो जैक अंकल, कैसे हो? वह ओल्ड मैन जंगकुक को देखकर बहुत खुश होता है और कहता है, अब की बार बहुत दिन हो गए तुम्हें यहाँ आए हुए। तो चेयर पर बैठते हुए कहता है, हाँ अंकल, अब की बार काफ़ी टाइम लग गया। तो वह ओल्ड जैक किचन की तरफ जाता है और जंगकुक के लिए चाय बनाकर लाता है और पास वाली चेयर पर बैठते हुए कहता है, मैं जानता हूँ बेटा तुम यहाँ क्यों आते हो और किसके लिए आते हो। अगर उसका कोई फ़ोन मैसेज या कॉल आएगा तो मैं सबसे पहले तुम्हें ही बताऊंगा, क्योंकि मैं जानता हूँ कि तुम दस साल से उसका इंतज़ार कर रहे हो। तो इस पर जंगकुक धीरे से अपनी गर्दन नीचे कर लेता है। तो तभी जंगकुक कहता है, अरे अंकल मेरा दोस्त कहाँ है? तभी पीछे से आवाज़ आती है, ओ तो तुम्हें दोस्त की याद आ गई। और जंगकुक पीछे मुड़ते हैं तो देखते हैं जैक का बेटा मिनसुक होता है। तभी जैक कहता है, अरे बेटा तुम समझाओ ना इसे, पूरा पूरा दिन अपने दोस्तों के साथ घूमता रहता है, मेरी कोई हेल्प नहीं करवाता ही। तभी मिनसुक कहता है, अरे यार तुम भी पापा को समझाओ ना।
रेस्टोरेंट में सीसीटीवी लगे हैं, पता नहीं फिर भी कस्टमर को क्यों देखते रहते हैं आते जाते हुए। तभी जैक कहता है, तुम्हारे सीसीटीवी शायद उसे ना पहचान पाए, लेकिन मैं उसकी एक झलक देखकर उसे पहचान सकता हूँ। तभी मिनसुक कहता है, एक तो ये और एक आप पापा, आप ये उसे भूल नहीं पा रहा है और आप उसे हर कस्टमर में ढूंढ रहे हो, पता नहीं क्या। तभी जैक कहता है, ठीक है तुम दोनों बात करो, मैं चलता हूँ। मिनसुक बैठते हुए कहता है, और सुनाओ, अब की बार बहुत काफ़ी दिन हो गए तुम्हें यहाँ आए। जंकुक कहता है, हाँ शेड्यूल थोड़ा बिजी रहता है ना, टाइम ही नहीं मिलता बिल्कुल भी। मिनसुक कहता है, एक बात बताओ यार, ऐसा क्या है उस लड़की में, ना उसको तुमने देखा है, बचपन में दस साल पहले देखा था, अब पता नहीं वो कैसी दिखती होगी, क्या है, लाखों करोड़ों लड़कियां तुम पर मरती हैं, ऐसा क्या है उसमें जो तुम उसे भूल ही नहीं पा रहे हो। हाँ इतनी आर्मी है पूरे वर्ल्ड में फैन तुम्हारी, फिर भी पता नहीं बार बार, मतलब अब तक दस साल हो गए उस बात को, छोटे छोटे बच्चे थे जो अभी तक नहीं भूल पाए, इतना भी क्या प्यार। तो त-, तभी जंकुक कहता है, नहीं ये प्यार नहीं है, आर्मी से तो मैं प्यार करता हूँ, और रही बात तो लाखों करोड़ों लड़कियों की, तो वो भी ठीक है, लेकिन वो मेरी एक अच्छी दोस्त थी क्योंकि उसने मेरा बुरे वक्त में साथ दिया है। तो बस यही गलती फील होता है मुझे कि मैं अगर एक बार उसे शुक्रिया और अपने मन की बात बता दूं तो शायद वो भी मेरे लिए और दोस्तों की तरह होगी। तो तभी मिनसुक कहता है, बिल्कुल नहीं, और दोस्तों की तरह तो बिल्कुल नहीं, अरे हम स्कूल में, कॉलेज में और बचपन में पता नहीं कितने दोस्तों से मिलते हैं, ठीक है मिलने के बाद भी बातें चीतें कर बातें करते हैं तब हमें याद आता है, लेकिन तुम हो कि उसे भूल ही नहीं पा रहे हो, तो ये दोस्त तो बिल्कुल नहीं है। हाँ हाँ लेकिन बात ये है कि तुम मानोगे नहीं कि तुम मुझसे प्यार करते हो। अरे नहीं, प्यार व्यार ऐसा कुछ नहीं है। तभी मिनसू कहता ठीक है चलो तुम नहीं मानोगे। तो तभी जंकू कहता ठीक है बहुत देर हो गई है, मैं चलता हूँ, सभी मेरा इंतजार कर रहे होंगे।